अगर आप प्लान कर रहे हैं एक फुली आटोमेटिक वाशिंग मशीन लेने का तो सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत बढ़ाई क्योंकि या तो आप अपना बहुत धयान रखते हैं या फिर आप जिसके लिए ये वाशिंग मशीन लेना चाहते हैं उसका आप काफिक खया आपको आ सकती है चूज करने में इन दोनों में से कौन सा वेरेंट आपको चाहिए वो दूर होने वाली है मेरा नाम है संदीप और चानल का नाम है टिप्स बिफोर बाइंग जिसके अंदर मैं बताता हूं कि कोई भी समान लेने से पहले आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना अची है फिर आप कन्फ्यूज है अगर दो या दो से चालदा वेरेंट के अंदर तो उसके अंदर आप सही डिसिज़ों जो ले सकते हैं आज जैसा कि मैंने बताया टॉप लोड वर्सिस फ्रेंट लोड है और इसे तरकी की और वीडियो देखने के लिए आप चैनल कुछ जादा मिलने भी वाला है सबसे पहले जिस चीज़ को जो काम करता है वाशिंग मिशीन कपड़े दोने का उससे ही हम शुरुआत करते हैं यहाँ पर जो फ्रेंट लोड है वहाँ पर आपको टंबलिंग एक्शन देखने को मिलता है तो यहाँ पर आपको टंबलिंग तरीके से हो जाती है और जो आप अगर बात करते हैं मैल वगरा निकालना कपड़ों में से सफाई अच्छे तरीके से होना तो डेफिनिटली आपको जादा अच्छी यहाँ पर क्लिनिग देखने को मिल जाएगी वहीं पर बात करता हूँ टोप लोड की तो यहाँ पर चर् फ्रेंट लोड के अंदर जादा देखने को मिलेंगे लेकिन फेब्रिक केर की गर बात करो तो बहुत ही थोड़ से मार्जन से आपको जादा अच्छी केर देखने को मिल जाती है टॉप लोड के अंदर क्योंकि वहाँ पर आपके जब कपड़े इस तरीके से घूमने तो ज फ्रेंट जादा लेकिन फोड़ा सा इस जाणा पड़ता लेकिन फेब्रिक को मामली में फ्रेंट लोड के अनदर फ्रेंट लोड में जिस अपर अगे जाता निकल जाता है यहाँ पर इस जीज और आपको पताना चाहूंगा। और वहाँ से कपड़े निकाल भी सकते हैं अगर आपको कोई unwanted या फिर कपड़ा पहले से निकालना है तो उसके लिए लेकिन front load के अंदर काफी मुश्किल है एक बार आपने अगर washing शुरू कर दिये तो आप उसको खोल के कपड़ों को निकाल नहीं सकते हैं तो अगर आपको बीच में कपड़े निकालने या डालने हैं तो top load के अंदर ये advantage आपको ज़रूर देखने को मिल जाएगी एक और advantage के अगर मैं बात करूँ जो top load को मिल जाती है वो है power consumption की क्योंकि यहाँ पर power consumption थोड़ा सा कम होता है अगर मैं comparison करूँ front load के मकाबले अगर आप तीन wash करते हैं तो आप तीन wash cycle अगर आप चलाते तो यहाँ पर आपकी एक unit के करीब बिजली खर्च होती है वही पर अगर आप front load के अंदर तीन washing cycle चलाते तो आपके दो unit के आसपास की बिजली खर्च होती है तो लगबग मैं बात करूँ तो आप difference देख सकते है कि जो बिजली की जो खपत है वो आपकी front load पे थोड़ी सी जादा होती है, top load पे थोड़ी सी कम होती है अगर आप यह सोचे है कि मैं top load की इतनी सारी खासे तो front load बढ़िया कैसे हुआ दोस्तो यह तो बड़ी normal सी बात है क्योंकि अगर आप बहुत long term में लेके जाते हैं तो वो कोई जमीन आस्मान का फर्क आपको देखने हो मिलेगा, minor नहीं मिलेगा, minor सा ही वो difference देखने हो मिलता है, लेकिन अगर major difference की बात करें तो सबसे पहले तो हमारे को अच्छी quality चाहिए होती ही, जादा function चाहिए होते हैं, इससे अगले अगर बात करें तो पानी जो है वो उसके दरा पानी डालते है, तो वही पानी यूज होता है उसकी दुलाई के लिए और वही पानी यूज होता है बाद में squeeze करने के लिए, तो ऐसे में उतनी अच्छी output निकल के नहीं आती है, लेकिन अगर बात करता हूँ, फ्रेंट लोड की तो थी टाइम मतलई वाश करता उसको तो ऐसे में जब कपड़ा भार निकल गया था, तो काफी अच्छी आपको एक output देखने को मिल जाएगी, बने काफी अच्छी cleaning देखने को मिल जाएगी, हाँ लेकिन अगर आप फ्रेंट लोड वाशिंग मशीन यूज करते हैं तो आईक चीस का आपको ज़रू ध्या लेकिन क्योंकि फ्रेंट लोड के अंदर रेगुलर वो वाश चलता रहता तो ऐसे में पानी थ्री टाइम इसके अंदर यूज होता है, जैसे कि मैंने आपको बता है, तो पानी आपको रेगुलर चाहिए होता है, तो ऐसे में अगर आप किसी सुसाइटी में रह रहे हैं, या फिर tap जो है वो tank से उपर से directly connected है पानी कोई दिक्कत नहीं हो रही है तो इस इसका ज़रू ध्यान रखेगा कि semi-automatic हो या top load हो वहाँ पर अगर पानी directly connected नहीं भी है तब भी काम चल जाता है लेकिन अगर आप front load washing machine यूज़ करें तो आप आपके directly पानी की tap से washing machine का connection होना ब fabric friendly तो खेर दोनों ही है पानी के अगर बात कलता है तो बहुत कम मतले लबक तीन कुना कम पानी यूज़ करती है front load washing machine top load के मकाबले अगर noise की बात करो तो वो भी काफी कम आती है front load washing machine के अंदर top load washing machine के मकाबले इसके अलावा काफी सारे relevant आपको features देखने को मिल जाते हैं बहुत अगर आप budget increase कर सकते तो definitely मेरा option यही रहेगा कि आपको front load fully automatic washing machine के लिए जाना चाहिए साथ में आपको ये भी बता देता हूँ कि कितने kg की washing machine आपके लिए जाधा बेटर रहेगी क्योंकि जाधा तर लोग और कौन से brand की आपके लिए जाधा अची रहेगी क्योंकि शोरों में जब जाते हैं तो वो confused होते है कि उनके लिए 6 kg वाली washing machine जाधा ठीक रहेगी या 7 kg या 8 kg वाली तो ऐसे में इसका simple सा एक funda है अगर आप एक shirt को ले लेते है तो उसको जो brand है वो 300 ग्राम का मानता है और एक trouser को अगर आप लेते हैं तो उसको 700 ग्राम का मानता है अगर washing machine की जो capacity है वो 6 kg की है तो अगर आपका एक छोटा परिवार है 2 या 3 लोग का चार लोगों तक का भी अगर आपका परिवार है तो आपको 6 kg तक की washing machine के लिए जाना चाहिए 4 से 6 लोग का अगर परिवार है तो आप 7 kg के लिए भी जा सकते हैं और अगर आपकी joint family काश तो आप 8 kg तक की washing machine के लिए जा सकते हैं और एक चीज़ का और आप ध्यान रखेगा कि जो top load है उसकी cleaning थोड़ी सी असान रहती है तो क्योंकि वो उपर से सारा खुला होता है तो दिख जाता है उसके अंदर front load के अंदर इतना नहीं होता है तो यहाँ पर नगे chemical आते हैं जिनसे आप cleaning कर सकते हैं उसका आप जरूर chemical बगरा लेके रखेगा और साथ में वही आप washing machine यूज़ कीज़ेगा जो recommended है washing machine manufacturer के द्वारा और एक और चीज़ होती है कि कई बार आप जब showroom में जाएंगी तो आपको AMC बोलते हैं कि आप AMC ले सकते हैं फ्रेंट लोड अगर आप washing machine ले रहें तो मैं आपको recommend करूँँआ कि आपको AMC ले लेनी चाहिए क्योंकि शुरुआत में जब लोग front load washing machine को use करते हैं तो इतने सारे functions उसको नहीं पता होते हैं दीरे दीरे वो used to होते हैं तो ऐसे में शुरुआत के दो-तिन साल में AMC जादा महेंगी होती भी नहीं है मेरी recommendation यही है कि आप AMC को लेजी आपको फाइदा ही होने वाला है और अगर आप यह चाहते हैं कि मैं ऐसा कुछ एक वीडियो बनाओं जिसके अधर में आपको टॉप 5 SC washing machine बनाऊं जो बताऊं जो टॉप लोड के अंदर आती है अँधी तॉप 5 washing machine बताऊं या टॉप 3 बताऊं जो टॉप लोड के अंदर आती है तो definitely आप comment नीचे लिखके में चृण बिताएगा अगर brands की बात करें तो Bosch और IFB हमारे उख खुद भी चूज़ करना होता है कि हम ज़्यादा features पर जाने वाले हैं या फिर ज़्यादा quality पर जाने वाले हैं क्योंकि Bosch और IVE आपको भी मालूम है German engineering है तो काफी अच्छी उनकी quality हो जाती है parts भी हलागी थोड़ा से महंगे होते हैं LG और Samsung भी कोई कम नहीं है वो भी काफी अच्छी आपको धुलाई करके दे देंगे यह मेरा एक overall comparison था top load में और front load में अगर आप मुझे से पूछते हैं कि मुझे कौन सा लेना चाहिए अगर मुझे budget की कोई दिक्कत नहीं है तो definitely मैं front load के लिए ही जाने वाला हूँ और अगर मैं budget थोड़ा सा मेरा issue है इसका budget का और मेरे को पानी की थोड़ी सी problem है कि मेरे को regular पानी की supply नहीं होती है तो मैं top load के ले जा सकता हूँ बाकि आपका क्या है सुछाओ आप नीचे ज़रूर comment box में बताएगा आप कौन सी washing machine के ले ले जाना चाहते हैं इसी तरीके के वीडियो और कोई भी अगर आपको लगता है कि आपको किसी और product को खरीदने से पहले आपको tips चाहिए तो आप नीचे comment में ज़रूर लिखेगा मैं ऐसे वीडियो regular लेके आता रहता हूँ और मिलता हूँ आपसे जल्दी ही next वीडियो के अंदर